Hi students, welcome to the ZAK English Crash Course ZECC101. हम जो पढ़ रहे थे वो Narration के बारे में पढ़ रहे थे। Narration के हमने बहुत सारे रूल्स और पैटर्न्स पढ़े थे और टेक्निक्स पढ़ी थी। आज हम Narration के बारे में बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट्स पढ़ेंगे। आइए देखते हैं कि Narration के अंदर कौन सी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स इस्तेमाल की जाती हैं, कौन से पैटर्न, मेथड्स और टेक्निक्स इस्तेमाल की जाती है जिसके ज़रिए Narration के क्रिटिकल इश्यूज को सॉल्व किया जाता है, और कौन सा तरीका है, कौन सा मेथड इससे स्टूडेंट्स का कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के अंदर या बोर्ड एग्जाम्स के अंदर या यूनिवर्सिटी एग्जाम्स के अंदर जो इशू बनता है Narration को लेकर वो हल किया जाता है।
जिस अडॉप्ट किया जाता है।
So let's get started.
Zak English Crash Course.
So the students, आज हमारा टॉपिक है Narration. Narration के हम रूल्स, रेगुलेशंस और पैटर्न्स पढ़ेंगे, मेथड्स पढ़ेंगे, टेक्निक्स पढ़ेंगे कि कौन सा तरीका किस तरीके के अंदर इस्तेमाल किया जाता है और उसका पैटर्न, टेक्निक और मेथड क्या है और हम इसे क्यों इस्तेमाल करते हैं। आइए देखते हैं। Let's look at the board to make the changes of the narration. So the students, आइए देखते हैं कि Narration के अंदर हम जो changes लाते हैं, जो हम चेंज करते हैं एक टेंस, एक टेंस दूसरे टेंस के अंदर, एक वर्ब दूसरे वर्ब के अंदर, वो कैसे करते हैं, एक वर्ड दूसरे वर्ड के अंदर वो कैसे करते हैं। ऑलरेडी हमने बोर्ड पर लिखा हुआ है कि हम इसको कैसे चेंज करते हैं। Let's look at the board, changing in the narration. Narration के अंदर जो चेंजिंग होती है वो कैसे होती है। Let's look at the board to read it, to study it, to learn it. So the students, आइए देखते हैं कि Narration के अंदर जो changes होती हैं वो changes कैसे की जाती हैं, कौन से टेंसेस कैसे टेंसेस के अंदर इस्तेमाल, कौन से टेंसेस किस टेंस के अंदर इस्तेमाल किए जाते हैं, कौन से वर्ड्स किस वर्ड्स के अंदर इस्तेमाल किए जाते हैं और कौन से वर्ड्स की जगह दूसरे अल्फाज कौन से इस्तेमाल किए जाते हैं और टेंसेस जो है वो कैसे तब्दील किए जाते हैं। सबसे पहले जो changing in the narration board पर लिखा हुआ है ये ऑलरेडी हमने लिख लिया है ताकि अंडरस्टैंडिंग के अंदर हमें ईजी मेथड पता चले। आइए देखते हैं कि हमने इसको कैसे किया है। Let's look at the board that how have we changed it. Okay, number one, present into past rule. Present into past rule जो है वो सिंपल प्रेजेंट क्या बनेगा, सिंपल पास्ट टेंस बनेगा। सिंपल प्रेजेंट सिंपल पास्ट के अंदर चला जाएगा और present continuous tense past continuous tense के अंदर चला जाएगा, जो कि ऑलरेडी हम, अगर आपने वो लेक्चर्स नहीं देखे तो आप प्ले लिस्ट के अंदर जाकर देख सकते हैं।
पिछले लेक्चर्स के अंदर
नंबर टू, प्रेजेंट कंटिन्यूस जो है वो पास्ट कंटिन्यूस टेंस के अंदर चला जाता है। पास्ट और present perfect tense, present perfect tense past perfect tense के अंदर चेंज हो जाता है। नंबर फोर जो है प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस जो है वो प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस के अंदर ही रहता है, सेम रहता है। Okay, this is present into past rule. आइए देखते हैं कि नंबर टू जो है पास्ट इनटू पास्ट रूल कैसे बनाया जाता है। सिंपल पास्ट जो है वो पास्ट परफेक्ट टेंस और अनचेंज्ड। सिंपल पास्ट जो है वो पास्ट परफेक्ट टेंस के अंदर चला जाता है या अनचेंज्ड होता है, हम उसको चेंज नहीं कर सकते रूल के मुताबिक। तो ये हमने पिछले टेंसेस के अंदर जब हम Narration हमने स्टार्ट की थी उसके अंदर हमने इसको पढ़ा था। अगर आपने वो lecture देखा है तो आपको इजीली बेहतर समझ में आ जाएगा, अगर नहीं देखा तो आप पीछे प्लेलिस्ट के अंदर जाकर देख सकते हैं कि सिंपल पास्ट जो है वो पास्ट परफेक्ट टेंस के अंदर कैसे चेंज हो गया और अनचेंज कैसे है, ये हमने उस lecture ये हमने उस lecture के अंदर पढ़ा है। आइए देखते हैं number two, past continuous past perfect continuous tense के अंदर तब्दील होगा या अनचेंज्ड होगा, ये भी हमने पिछले lecture के अंदर पढ़ा है। Okay, this is past into past rule. Future rule कैसे इस्तेमाल होता है? फ्यूचर टेंस जो है वो जो फ्यूचर टेंस है वो फ्यूचर इन द पास्ट जो होता है उसके अंदर तब्दील होता है। फ्यूचर इन द पास्ट क्या होता है आप पिछले लेक्चर्स में जाकर देख सकते हैं कि फ्यूचर इन द पास्ट कैसे इस्तेमाल किया जाता है। इसका जो नेक्स्ट है शल शुड में इस्तेमाल होता है, विल वुड में इस्तेमाल होता है। कंडीशनल्स जो है वो परफेक्ट कंडीशनल्स के अंदर इस्तेमाल होते हैं। कंडीशनल सेंटेंसेस के अंदर जैसा कि हमने पढ़ा है कि कंडीशनल सेंटेंसेस परफेक्ट कंडीशनल सेंटेंसेस के अंदर इस्तेमाल होते हैं। और ये तो रहे टेंसेस का पैटर्न। आइए देखते हैं कि दूसरे वर्ड्स जो हैं मॉडल वर्ब्स एटसेट्रा जो हैं ये कैसे इस्तेमाल किए जाते हैं। मे हम माइट में ट्रांसफॉर्म करते हैं, तब्दील करते हैं। कैन कुड में हो जाता है। मस्ट हैड टू या अनचेंज्ड होता है, मस्ट हैड टू में चला जाता है या फिर अनचेंज्ड होता है, उसको तब्दील नहीं किया जा सकता। नंबर नेक्स्ट दिस दैट में होता है, दीज दोज के अंदर तब्दील किया जाता है। और नाउ या जस्ट को हम देन में तब्दील करते हैं। और नेक्स्ट जो है टुडे को हम दैट डे में तब्दील करते हैं। और यस्टरडे को हम द डे बिफोर या प्रीवियस नेक्स्ट जो है tomorrow, tomorrow the next day होगा या द फॉलोइंग डे होगा।
डे के अंदर तब्दील
टुमारो हमारा क्या होगा, द नेक्स्ट डे या द फॉलोइंग डे होगा। नेक्स्ट जो है हमारा अगो बिफोर हो जाएगा, दस हमारा चेंज होगा सो के अंदर। आइए देखते हैं कि दूसरे वर्ड्स जो है वो कैसे चेंज हो जाते हैं। So the students it's very easy method, ये बहुत ही आसान मेथड है। देखें चेंजिंग इन द Narration, Narration के अंदर जो चेंजिंग्स आती हैं वो कौन सी हैं। हमने एक पार्ट पढ़ा है, दूसरा इसका पार्ट क्या है। देखें कम जो है वो गो के अंदर तब्दील किया जाता है, हेयर देयर में तब्दील किया जाता है, हेंस थेंस में तब्दील किया जाता है, हाइदर थाइदर में तब्दील किया जाता है, जो कि पोइटिक इंग्लिश लैंग्वेज के अंदर इस्तेमाल किया, जो पोइट्रीज और ड्रामास के अंदर इस्तेमाल किए जाते हैं उसमें ये लफ्ज़ इस्तेमाल होते हैं। हेंस फोर्थ थेंस फोर्थ में तब्दील होता है। नेक्स्ट द फॉलोइंग के अंदर तब्दील होता है, इट दैट के अंदर इस्तेमाल होता है। ओके, दिस और इट दोनों दैट के अंदर इस्तेमाल होते हैं। दिस और इट, दिस और इट ये दोनों दैट के अंदर तब्दील होते हैं। ऑलरेडी हमने वहां पर लिखा है और पढ़ा भी है। नेक्स्ट इट, अच्छा सर और मैडम रेस्पेक्टफुली के अंदर तब्दील होता है और अ ईयर अगो को हम अ ईयर बिफोर या प्रीवियस ईयर में तब्दील करते हैं। उसके बाद द डे बिफोर हम तब्दील करते हैं टू डेज बिफोर के अंदर, और द डे आफ्टर टुमारो को हम तब्दील करते हैं in two days time. So the students this is the basic changing. ये बेसिक चेंजिंग है Narration के अंदर जो कि Direct Speech से Indirect Speech के अंदर चेंज की जाती हैं। हमने इसको कंप्लीटली कंप्लीट कर लिया है। If you have got any problem, any issue regarding the narration about the changing, you can ask in the comment box below.
problem any.
See you after a short break in the next lecture. Take care.